आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो, इस क्वेश्चन हमें दिया क्या दिया गया है, ये कंपाउंड दिया गया है, इट हैज़ chiralcentre, जो कि यहाँ पे स्टार के साथ मार्क किया है कि ये वाला कार्बन है वो कायरल कार्बन है। तो इट इज़, उसने पूछा ऑप्शन वन में कि आर है या एस है या बोथ है या नन ऑफ दिस। इसका मतलब हम इसकी आर एस कॉन्फ़िगरेशन बतानी है। तो आर एस कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है? आर एस कॉन्फ़िगरेशन के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें किसी भी chiralcentre की हमें आर एस कॉन्फ़िगरेशन के लिए पहले उनका प्योरिटी वाइज देखना पड़ता है कि वो एंड, रोट वाइज रोटेट होता है या एंटी क्लॉक वाइज रोटेट होता है। अगर ये क्लॉक वाइज रोटेट होता है तो वो आर कॉन्फ़िगरेशन होगा, अगर वो एंटी क्लॉक होगा तो मतलब वो एस कॉन्फ़िगरेशन होगी। तो, तो ये उससे पहले पीरियड, ये घूमता कैसे है उसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पे नंबर साइन करने पड़ते हैं। जैसे कि ये कोई कार्बन है, यहाँ पे वन टू थ्री फोर, ये कायरल कार्बन है, यहाँ पे हमने मान लिया क्लोरीन लगाए, यहाँ हाइड्रोजन लगाए, यहाँ पे सी एच थ्री लगाए, यहाँ पे ओ एच लगाए। अब, अब हम प्योरिटी सबसे वन पहले किसकी देते हैं, जिसका प्योरिटी के लिए हम सबसे पहले नंबर वन किसको देंगे, यहाँ पे नंबर वन उसको सबसे देंगे जिसका ये जो कायरल कार्बन का जो कार्बन कार्बन जो साथ में जो ये एटम लगा है, मतलब कि अगर यहाँ पे देखो यहाँ सी एच थ्री है तो हम एक कार्बन को देखेंगे, अगर यहाँ ये ओ सी एच थ्री होता तो हम यहाँ पे सी एच थ्री देखते, अगर एज्यूम करो यहाँ पे ये C H two O H होता तो यहाँ पे हम सबसे पहले देखते कार्बन, कार्बन का एटॉमिक नंबर देखते। तो यहाँ पे देखें कि सबसे एटॉमिक नंबर सबसे ज़्यादा किसका ज़्यादा है, क्लोरीन का, तो सबसे पहले प्रायोरिटी आएगी इसकी वन। अब इन तीनों में देखें कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन में सबसे ज़्यादा एटॉमिक नंबर किसका है, ऑक्सीजन का, तो नंबर टू ये आया, और यहाँ पे नंबर थ्री ये और नंबर फोर ये। अब देखें ये किस वाइज घूम रहा है, ये क्लॉक वाइज घूम रहा है, तो ये आर कॉन्फ़िगरेशन है। तो इस तरह से हम आर एस कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं। अब इस कंपाउंड की आर एस कॉन्फ़िगरेशन देखें तो पहले इसका हम स्ट्रक्चर अच्छे से बना लें। ये यहाँ पे इथाइल है जो कि है C H two C H three, और यहाँ पे ये ओ एच, यहाँ सी एच थ्री हाइड्रोजन।
तो अब इसमें सबसे देखें कि सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी, पहली प्रायोरिटी किसको मिलेगी? ऑक्सीजन, क्योंकि ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर सबसे ज़्यादा रहता है, तो वन। तो अब इन दोनों में कार्बन कार्बन है, पहला तो एटॉमिक जो डायरेक्टली अटैच है इस कायरल कार्बन से वो कार्बन ही कार्बन है, तो इन दोनों का एटॉमिक नंबर सेम है। तो अब दूसरे में देखें, यहाँ पे कार्बन जो अटैच है वो हाइड्रोजन के साथ है, बट यहाँ पे जो ये कार्बन है वो दूसरे कार्बन से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पे दूसरे नंबर वाला कार्बन का एटॉमिक साइज हाइड्रोजन से ज़्यादा है, तो मतलब ये नंबर टू ये हो गया, और ये नंबर थ्री आ गया, और ये नंबर फोर आ गया। तो अब देखें किस वाइड घूम रहा है, यहाँ पे ये नंबर वन से होता हुआ नंबर थ्री, नंबर फोर। अब हम देख पा रहे हैं कि ये एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, तो एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है तो मतलब ये एस कॉन्फ़िगरेशन है। तो हमारा आंसर क्या हो गया? ऑप्शन टू। तो मैं आशा करता हूँ ये कॉन्सेप्ट आप समझ पाए होंगे। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।